दोस्तों, अगर आप बेस्ट डेढ़ टन AC 5 star 2023 में लेना चाहते हैं, जो Best AC 2023 की लिस्ट में भी आता है, तो आप सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो के अंदर मैं तीन AC को थ्रूली कंपेयर करने के बाद आपको ये बताने वाला हूं कि इन तीनों का यूजर एक्सपीरियंस कैसा है और आज मैं क्या सोचता हूं कि कौन सा AC नंबर वन, टू और थ्री पे आने वाला है। मेरा नाम है समीर और आप देख रहे हैं best AC price in India 2023। आपको सबसे पहले इन तीनों AC की लुक्स के बारे में थोड़ा सा बताता हूं। लुक्स के बारे में कुछ खास है नहीं, तीनों के अंदर बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। इंडोर और आउटडोर दोनों के अंदर, बल्कि तीनों ही AC यानी डाइकिन, पैनासोनिक और LG तीनों 1.5 स्टार लेटेस्ट मॉडल्स हैं। पैनासोनिक और LG दोनों 2023 मॉडल्स हैं, लेकिन डाइकिन 2022 मॉडल है। अब आप कहेंगे यार ये ऐसे क्यों करा? इसलिए करा क्योंकि 2022 डाइकिन मॉडल्स 2024 तक के लिए स्टार रेटेड है, इसलिए उसमें कंफ्यूज मत होइए। आपको यह देखना है कि AC कौन सा अच्छा है। उसके ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि तीनों के अंदर आपको फाइव से ऊपर की आईसी रेटिंग देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ये 5 स्टार AC बनते हैं। लेकिन तीनों AC के अंदर कुछ फर्क भी है और इन सारे डिफरेंस को मैं आपको एक साथ दिखाता हूं। इस चार्ट को जरा ध्यान से देखिए। डाइकिन की आपको cooling capacity 1.5 ton proper मिलेगी, जबकि पैनासोनिक में 1.4 टन और LG में 1.3 टन। LG की ये काफी कम cooling capacity है, इसलिए अगर आपके रूम का साइज 140 स्क्वायर फीट तक का है तो ही आपको LG का AC लेना चाहिए। अदरवाइज बिल्कुल मत लीजिएगा क्योंकि उससे ऊपर के रूम साइज को ये बहुत अच्छे से कूल नहीं कर पाएगा। और ये मैंने अपने एक्सपीरियंस में पाया। इसके अलावा तीनों AC में आपको इन्वर्टर कंप्रेसर मिलेगा। तीनों में आपको 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल्स मिलेंगी। उन पे एंटी ट्रीटमेंट करा हुआ मिलेगा, जिसे पैनासोनिक पर्टिकुलरली कहता है। लेकिन इन तीनों AC के अंदर एक बहुत मेजर फर्क मैं आपको बताता हूं कि डाइकिन के अंदर आपको किसी भी टाइप का कन्वर्टेबल मोड मिलेगा ही नहीं। यानी आपको अगर AC को चलाना है तो एक ही नॉर्मल मोड पे ही चलाना पड़ेगा। वेवर LG के अंदर आपको six in one convertible options देखने को मिलेंगे और पैनासोनिक इस वन बेटर क्योंकि उसके अंदर आपको seven in one convertible modes देखने को मिलेंगे। It is too good. Panasonic और LG के अंदर आपको फोर स्विंग भी देखने को मिलेगा, जबकि डाइकिन के अंदर आपको कोएंडा एयर फ्लो मिलेगा, यानी आप फ्लैप को पूरा छत की तरफ कर सकते हैं और ऊपर की तरफ से कमरा ठंडा हो सकता है, लेकिन आप उसे फोर वे स्विंग की तरह यूज नहीं कर सकते। अगर एयर फिल्टर की कंपेयर करें तो LG के अंदर आपको एक नॉर्मल एचडी फिल्टर मिलता है।
मतलब गंदगी उसके अंदर नहीं जाएगी। जबकि आपको डाइकिन के अंदर पीएम 2.5 एयर फिल्टर मिलता है, which is very good, but Panasonic एक और स्टेप फर्दर 0.1 यानी पीएम 0.1 एयर प्यूरिफिकेशन फिल्टर देता है। मतलब बिल्कुल किसी तरीके की गंदगी अंदर जाएगी ही नहीं। आपका सपोर्ट दोस्तों, ये काम मेरा पैशन भी है और मेरा जॉब भी, ताकि आपको ये बता सकूं कि आपके प्रोडक्ट की सबसे ज्यादा वर्थ आपको किस प्रोडक्ट्स को खरीदने में सबसे ज्यादा मिलने वाली है और मैं इससे कमाता कैसे हूं। आपको मैं अमेजन की एफिलिएट लिंक देता हूं जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगी। उनके थ्रू अगर आप अपनी परचेज को पूरा करेंगे तो इस चैनल की बिना आपके प्राइस को एक रुपए भी चेंज किए बगैर इस चैनल की फाइनेंशियली मदद होती है, जिससे ये पैसे जोड़ जोड़ कर हम ये चैनल चलाते हैं और आपको रिसर्च करके ये बताते हैं कि आपके लिए बेस्ट प्रोडक्ट कौन सा है। आशा करता हूं आप मुझे बहुत सपोर्ट करेंगे और मेरी लिंक से परचेज करेंगे। मतलब हम क्लेम इन लैंग्वेज के अंदर ये कह सकते हैं that is the best air purification filter that you can get in AC. तीनों AC के अंदर आपको ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है और सेल्फ डायग्नोसिस भी देखने को मिलता है। तीनों AC स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ तो आते हैं, लेकिन इनकी जो रेंज है यानी वोल्टेज रेंज, यह सबसे अच्छी पैनासोनिक की है, which goes from 100 volt to 290 volt. Still I recommend कि आपको एक अच्छा स्टेबलाइजर अपने AC के साथ लगाना है, चाहे आप कोई भी AC लें। और तीनों AC के इंडोर यूनिट के क्लेम्ड लोवेस्ट नॉइज लेवल्स ये रहे आपके सामने, लेकिन हमारे टेस्टिंग में LG के सबसे कम नॉइज लेवल्स निकले, उसके बाद पैनासोनिक के और सबसे ज्यादा नॉइज प्रोड्यूस कर रहे डाइकिन के। टेस्टिंग मीटर में जितने भी नॉइज लेवल्स आए वो सारे एम्बिएंट नॉइज लेवल्स के साथ आपको दिखे, यानी रूम के अंदर जो एमबीए है उससे और AC के नॉइज लेवल्स को मिलाकर जो नॉइज लेवल्स आ रहे हैं वह मैंने आपको बताए, और उसमें सबसे अच्छी परफॉर्मेंस LG की है। उसमें आपको नो इस नॉइज लेवल्स भी कम मिलेंगे। आपको ज्यादा cooling capacity यानी ज्यादा पावरफुल AC जैसे पैनासोनिक और डाइकिन के अंदर जो नॉइज लेवल्स का कंपैरिजन हमने करा उसमें Panasonic was the winner. That is the very good thing. तीनों AC के अंदर आपको वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव, फाइव इयर्स की वारंटी ऑन दी पीसीबी और टू इयर्स की वारंटी मिलेगी ऑन दी इन्वर्टर कंप्रेसर, जो आपको तीनों AC में लगा हुआ मिलेगा। और तीनों ही AC का इस समय का प्राइस है लगभग पैंतालीस हजार के आसपास। दोस्तों अब पेपर स्पेस तो हो गए सारे खत्म। अब मैं आपको बताता हूं मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस कैसा रहा। मैं आपको एक एक करके तीनों AC के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं LG AC के बारे में। एक छोटा रूम अगर आपका है तेरह हजार एक सौ पैंतीस स्क्वायर फीट तक का, तो आपको LG AC definitely ले लेना चाहिए and it is very good AC, बहुत अच्छी कूलिंग करता है।
बहुत साइलेंट AC है और आपके रूम में चाहे डायरेक्ट सनलाइट पड़ती हो या ना पड़ती हो, आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत शानदार है और आपको किसी टाइप की कोई परेशानी नहीं होगी। It misses out on a few things जो आपको दूसरे AC के अंदर मिलती है। सबसे पहले इसके अंदर cooling capacity बहुत ज्यादा कम है। पिछले साल के मुकाबले ये काफी कम कर दी गई है, which is not very good thing. तो आपका अगर बड़े रूम साइज है, अवॉइड दिस AC कंप्लीटली। दूसरी चीज, इसके अंदर आपको वाईफाई सपोर्ट नहीं मिलती। यही सेम प्राइस में आपको पैनासोनिक के अंदर वाईफाई कैपेबिलिटीज मिलती है, which is fantastic. Other than that this AC is very good. और मैं जो पर्टिकुलर मॉडल की बात कर रहा हूं उसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। पैंतालीस हजार पाँच सौ is the current price. What are you waiting for? जाइए जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Come into Daikin AC. This particular model is just too good. आपको बहुत अच्छी कूलिंग मिलती है। cooling capacity भी इसकी पूरी आती है। आपको इसके अंदर कनाडा एयर फ्लो जैसा फीचर मिलता है। यह उन लोगों के लिए पर्टिकुलरली बहुत ज्यादा अच्छा है जिनके रूम की छत के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है। उससे क्या होगा? एयर फ्लो का फ्लैप आप हमेशा ऊपर रखेंगे, उससे कूलिंग सबसे पहले ऊपर सीलिंग को ठंडा करते हुए आपके फैन के जरिए पूरे रूम के अंदर स्प्रेड होगी AC को चलाते समय। That will be too good. और यह फीचर बहुत ज्यादा अच्छा है। मुझे सिर्फ एक दो कमियां लगी जो आपने भी नोटिस करी होंगी कि इसके अंदर किसी टाइप का कोई कन्वर्टेबल मोड नहीं है। और दूसरी बड़ी मेजर चीज जो इसमें मिसिंग है, that is again WiFi support, जो इस AC को स्मार्ट AC नहीं बनाती, बट यही सेम प्राइस के अंदर यानी पैंतालीस हजार पाँच सौ के आसपास आपको Panasonic AC मिलता है। उसके अंदर आपको वाईफाई सपोर्ट भी मिलती है और कन्वर्टेबल ऑप्शंस भी मिलती है, तो चॉइस इज कंप्लीटली योर्स। जिस पर्टिकुलर मॉडल की मैं बात कर रहा हूं उसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। So what are you waiting for? जल्दी जाइए और लिंक के जरिए प्रोडक्ट को देखिए। अब बात करते हैं Panasonic ac के बारे में और this is doing proper cooling. The best part, इसके अंदर आपको वाईफाई की सपोर्ट मिलती है। इसके अंदर आपको सभी टाइप के फीचर्स मिलते हैं। एक भी फीचर से ये AC मिस आउट करता ही नहीं है, चाहे वो सेल्फ क्लीन टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो स्मार्ट डायग्नोसिस हो, कुछ भी हो, मतलब कुछ भी आपको इसमें मिस आउट नहीं होता है। मुझे इसमें चाह के भी कोई कौन देखने को नहीं मिला। पैंतालीस हजार रुपए का ये इस समय कॉस्ट करता है। जिस पर्टिकुलर मॉडल की मैं बात कर रहा हूं उसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं।
आपको इसे जरूर चेक करना चाहिए। So what are you waiting for? दोस्तों, अगर आप पर्सनली मुझसे पूछेंगे then I will say that again कि पैनासोनिक मेरे लिए नंबर वन पे आता है, क्योंकि इसके अंदर मुझे कन्वर्टेबल ऑप्शंस मिलती है। मेरे हाथ में कंट्रोल है कि मैं उस ऑप्शन को यूज करूं या ना करूं, या मैं ऑटो पे रख दूं। Now that is very very good option. दूसरी चीज, मुझे वाईफाई सपोर्ट मिलती है, मुझे मेरा ऐप की इंटीग्रेशन मिलती है, मुझे एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट की सपोर्ट मिलती है। What else do I need from an AC is very good cooling capacity. All the features, Wi-Fi support and so on, इसलिए मेरे लिए Panasonic AC ज्यादा बेहतर बनता है। Daikin AC you know I would give it number two. LG को डेफिनेटली नंबर थ्री, क्योंकि उसके अंदर cooling capacity बहुत कम है और उसी प्राइस पर मुझे फार बेटर इस डाइकिन ये मिल सकते हैं। मैंने तीनों ही एसी, इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं। Please use my links guys. आपका सपोर्ट दोस्तों, ये काम मेरा पैशन भी है और मेरा जॉब भी, ताकि आपको ये बता सकूं कि आपके प्रोडक्ट की सबसे ज्यादा वर्थ आपको किस प्रोडक्ट्स को खरीदने में सबसे ज्यादा मिलने वाली है और मैं इससे कमाता कैसे हूं। आपको मैं अमेजन की एफिलिएट लिंक देता हूं जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगी। उनके थ्रू अगर आप अपनी परचेज को पूरा करेंगे तो इस चैनल की बिना आपके प्राइस को एक रुपए भी चेंज किए बगैर इस चैनल की फाइनेंशियली मदद होती है, जिससे ये पैसे जोड़ जोड़ कर हम ये चैनल चलाते हैं और आपको रिसर्च करके ये बताते हैं कि आपके लिए बेस्ट प्रोडक्ट कौन सा है। आशा करता हूं आप मुझे बहुत सपोर्ट करेंगे और मेरी लिंक से परचेज करेंगे।